हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में मैं बताने वाला हूँ Triple और Pair के बारे में, दोनों चीज़ें क्या होती है और कहाँ यूज़ में आती है और इन दोनों में डिफरेंस क्या है। देखो ये ऐसी टर्म्स हैं जो हमने जावा के अंदर नहीं पढ़ी है, तो ये कुछ नई चीज़ें हैं जो आपको kotlin में देखने को मिलेगी और इनके क्या बेनिफिट्स है, कहाँ यूज़ में आ सकता है, वो भी आपको पता चलेगा इस सेक्शन के अंदर। तो चलते हैं सीधा आईडी के अंदर, जहाँ मैं इसका इंप्लीमेंटेशन करके आपको बताऊंगा कि इसको क्यों यूज़ करना चाहिए और आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं और आपके कहाँ काम आ सकता है प्रोग्रामिंग के अंदर। तो यहाँ मैंने अपनी आईडी ओपन कर ली है, जिसमें वही प्रोजेक्ट जो हमने स्टार्टिंग में क्रिएट किया था kotlin स्टार्ट करते वक्त, वही प्रोजेक्ट के अंदर आ चुका हूँ। और यहाँ पे एक नॉर्मल हमारा स्टैटिक वॉइड मेन मेथड जो जावा के अंदर होता है, वही मैंने यहाँ पे फंक्शन मेन के अंदर कर रखा है। ये हमारा फंक्शन मेन मेथड है, kotlin के अंदर इसका ये सिंटेक्स रहता है। अब हम चलते हैं यहाँ पे और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, Triple का यूज करने वाला हूँ। देखो Triple और Pair का क्या मतलब होता है उसको पहले समझते हैं। Pair का मतलब हमेशा जब भी यूज में आता है ना, तो Pair मीन्स टू थिंग्स, मतलब दो जनों की जोड़ी। Pair का मतलब जोड़ी होता है, जोड़ी का मतलब होता है दो जनों का कॉम्बिनेशन। तो Pair जब भी यूज आएगा, यानी कि दो वैल्यूज को अगर आपको एक साथ स्टोर करवाना है तो हम Pair को यूज करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं सिंपल सा एक वेर लूंगा, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट लगाऊंगा और कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं, a comma b is equals to, आपको Pair लिखना है और ब्रैकेट के अंदर कोई भी आप दो वैल्यू स्टोर करवा सकते हैं, चाहे वो स्ट्रिंग हो चाहे वो इंटीजर हो, कुछ भी आप स्टोर करवा सकते हैं एक साथ, ठीक है। अभी तक आप एक साथ दो वैल्यू स्टोर कहाँ कराते हैं, इंडेक्स और वैल्यू के Pair के साथ में, वो आपने किया था मैप के अंदर। मैप के अंदर आप एक वैल्यू की और वैल्यू के Pair में स्टोर कराते हैं, काइंड ऑफ वैसा ही Pair आप यहाँ बना सकते हैं, लेकिन वो सिमिलर होता है। यहाँ पे जरूरी नहीं कि आप सिमिलर बनाओ, आप कैसा भी Pair बना सकते हो। ना आपको यहाँ पे एरे बनाना है, जैसे आप अगर बात करें हैश मैप की या मैप की, तो उसमें आपको Pair बनाने पड़ते हैं, मतलब वहाँ काइंड ऑफ क्या होता है, मल्टीपल वैसे पेयर्स आपको बनाने होते हैं। अगर आपको एक Pair चाहिए तो उसके लिए आप इस Pair को यूज़ कर सकते हैं। अब इसको अगर प्रिंट करवाना है तो आप उसको सिंपल से क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली हम प्रिंट कराते हैं ए, दोनों को कॉन्केटिनेट करवाते हैं, डॉलर ए डॉलर बी, ठीक है, दोनों के बीच में स्पेस है। अगर मैं इसको रन करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ए वन आ चुका है, ठीक है। तो ए भी आ गया, वन भी आ गया, आप कुछ भी वैल्यू स्टोर करा सकते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे मैं ट्रू भी करवा सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं सेव करूँगा, रन करवाऊँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए और ठीक है। अगर आपको एक वेरिएबल के इंस्टेंस में दो वैल्यूज का कॉम्बिनेशन स्टोर करवाना है तो उसके लिए आप क्या यूज़ कर सकते हैं, Pair को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं वेर के अंदर एक एरर आ रही है, एरर नहीं है, सजेशन है कि जब आप वेर को कहीं यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, रीअसाइन ही नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सजेशन क्या है, वेर यानी variable is never modified and can be declared immutable using val. अब इम्यूटेबल क्या होता है, जो चेंज नहीं होता, म्यूटेबल क्या होता है, जो चेंज होता है। तो वैल क्या है हमारा, जो चेंज नहीं होता, रीअसाइन नहीं होता, इसलिए वैल कहलाता है इम्यूटेबल और वेर कहलाता है हमारा म्यूटेबल। तो वैल लगा सकते हो आप जब आप उसको रीअसाइन नहीं कर रहे हो अपने प्रोग्राम में, तो ये ऑटोमेटिक सजेशन देता है, ठीक है। इसके अलावा ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे ए बी से स्टोर करवाओ, आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हो ब्रैकेट के अंदर एक्स कॉमा वाई, जिससे आप उनको रिप्रेजेंट करोगे, ठीक है। और फिर यहाँ पे एक्स वाई हो जाएगा ये, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हो, इस पूरे की जगह आप एक नाम दे सकते हो, जैसे मैंने नेम ले लिया, ठीक है। ए ए की जगह यहाँ पे रमन दे देता हूँ, ठीक है। अब अगर इसकी वैल्यू को प्रिंट करवाना है तो हमको कैसे कराना पड़ेगा, जैसे मेरे को पहली वैल्यू को प्रिंट करवाना है तो नेम डॉट फर्स्ट, दोनों ऑप्शन आ रहे हैं फर्स्ट एंड सेकंड, तो फर्स्ट में फर्स्ट वैल्यू आ जाएगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया था अगर लेंथ ज़्यादा हो जाती है लैम्डा एक्सप्रेशन के अंदर तो आपको कर्ली ब्रैकेट्स लगाने पड़ते हैं, तो ऑटोमेटिकली इसने कर्ली ब्रैकेट्स लगा दिए। वैसे ही मेरे को सेकंड प्रिंट कराना है तो नेम डॉट सेकंड, अब जब मैं इसको रन करूँगा तो ये आएगा रमन ट्रू, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। प्लस आप एक और चीज़ कर सकते हैं, Pair के अंदर वापस अगर आपको Pair स्टोर करवाना है तो वो भी आप स्टोर करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने Pair के अंदर फिर से एक Pair स्टोर करवा दिया। आप चाहो तो एक और Pair स्टोर करवा सकते हैं, मतलब जितने नेस्टेड आप बनाना चाहो उतना आप बना सकते हो, उतनी डिटेल में आप वैल्यू स्टोर करवा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ मैंने Pair के अंदर एक तो रमन है और फिर से एक Pair है, उसके बाद में उस Pair के अंदर भी एक तो रामानुजन है और एक और Pair है, और उस Pair के अंदर रमजान और वन है। तो अगर मेरे को रमजान वाली वैल्यू लेनी है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, जो सेकंड है हमारा, देखो फर्स्ट तो रमन लेके आएगा, लेकिन सेकंड जो है Pair है उसके अंदर मेरे को क्या करना पड़ेगा, सेकंड डॉट, डॉट से देखो फिर से आ रहा है फर्स्ट एंड सेकंड। अब फिर से जो Pair है यानी रमन किसमें इस Pair में पड़ा है वो कहाँ है, सेकंड है, तो फिर से मेरे को सेकंड लेना पड़ेगा, देन डॉट, और फिर ये चीज़ किसमें है फर्स्ट में, तो यहाँ फर्स्ट। अब जब मैं इसको रन करूँगा तो रमन भी प्रिंट होगा और रमजान भी प्रिंट होगा, यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप डेटा को स्टोर करवा सकते हैं Pair वैल्यू के अंदर, यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ टू वैल्यूज, ठीक है। इसी के जैसा एक और होता है Triple. जब आपको तीन वैल्यूज एक साथ स्टोर करानी है तो हम क्या यूज करेंगे, Triple. तो यहाँ पे मैं val x comma y comma z equals to triple hello world one, कुछ भी आप वैल्यू स्टोर करवा सकते हैं। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें तीनों की तीनों स्ट्रिंग ही आएगी या तीनों की तीनों इंटीजर ही आएगी। आप कुछ भी, एक को स्ट्रिंग ले लिया, एक को इंटीजर ले लिया, एक को पॉइंट वैल्यू ले लिया, आप इसको पॉइंट वैल्यू ले सकते हैं, कुछ भी वैल्यू आप स्टोर करवा सकते हैं, ठीक है। तो हम प्रिंट करके देखते हैं। प्रिंट करने के लिए तरीका सेम जैसे हमने Pair में प्रिंट किया था वैसे ही आप प्रिंट करवा सकते हैं। Dollar x space dollar y space dollar z, तो हम रन करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तीनों वैल्यूज प्रिंट हो गई, ठीक है। तो आगे पीछे करते हैं, z को मैं कर देता हूँ y, तो हेलो वन वर्ल्ड आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको पूरी वैल्यू प्रिंट करवानी है एक साथ इनमें क्या एग्जिस्ट करता है तो आप इसके लिए इसको एक नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैंने नेम दे दिया नंबर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, नंबर को प्रिंट करा देता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि नंबर प्रिंट हो गया। नंबर में तीन वैल्यू कंसिस्ट कर रही है, हेलो वर्ल्ड एंड वन, ठीक है। और वो कॉन्सेप्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं जो मैंने यहाँ यूज़ किया है, मतलब Triple के अंदर फिर से आप एक Triple बना सकते हैं ऐसे, triple one comma two comma three, ठीक है। अभी मैं इसको प्रिंट करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसका क्या नेस्टेड फॉर्मेशन रहता है। पहले में हेलो, दूसरे में वर्ल्ड और तीसरे में आप देख सकते हो कि फिर से क्या आ गया है, Triple आ गया है, ठीक है। और फिर से अगर आपको यहाँ पे करवाना है, जैसे मैं ये चाहता हूँ कि सेकंड की जगह फिर से एक Triple आए यहाँ पे, फिर से हम Triple ले सकते हैं ब्रैकेट के अंदर ए कॉमा, देखो मैं यहाँ डमी डेटा डाल रहा हूँ, आप जो भी डेटा आपको स्टोर करवाना है जिस भी फॉर्मेट में जिस भी डेटा टाइप का है वो आप स्टोर करवा सकते हैं। फॉल्स या ट्रू कर, ठीक है, आपको आइडिया हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फर्स्ट वैल्यू, ये सेकंड वैल्यू और थर्ड वैल्यू पे क्या है, एक Triple की थर्ड वैल्यू है और थर्ड पे क्या है, एक वापस एक Triple है जिसमें फर्स्ट तो वन है, सेकंड फिर से एक Triple वैल्यू है और थर्ड पे थ्री वैल्यू है, ठीक है। और सेकंड पे जो Triple है उसमें फिर से तीन वैल्यू है, ए बी एंड ट्रू, ठीक है। इनको आप डायरेक्टली भी कॉल कर सकते हैं ऐसे, अगर आपको नंबर में से जैसे आपको थर्ड वैल्यू गेट करनी तो थर्ड, तो इसमें से क्या प्रिंट होगा अभी, सिर्फ और सिर्फ यही प्रिंट होगा। तो रन करके देखते हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यही वैल्यू प्रिंट हुई। तो कई बार क्या होगा, कभी आपको ऐसी चीज़ें रिक्वायर्ड है तो आप ये चीज़ें करवा सकते हैं Triple की हेल्प से या फिर Pair की हेल्प से। अब सबसे बेस्ट एग्जांपल बताता हूँ इसका यूज़ का। जब आपको ऐसा मेथड बनाते हैं तो रिटर्न टाइप में अगर आप देखेंगे तो आप एक ही चीज़ रिटर्न कर सकते हैं, मल्टीपल चीज़ें रिटर्न नहीं कर सकते। और अगर मैं रिटर्न करना चाहूँ मल्टीपल चीज़ें तो उसके लिए मेरे को एक क्लास बनानी पड़ेगी। मैं क्लास बनाऊंगा, उसमें फील्ड्स डिस्क्राइब करूंगा एंड जैसे मैं रिटर्न करूंगा उससे पहले मैं रिटर्न टाइप में क्या लगाऊंगा, वो क्लास का ऑब्जेक्ट मेंशन करूंगा। देन जहाँ पे मैं रिटर्न कर रहा हूँ उससे पहले क्लास का ऑब्जेक्ट यानी इंस्टेंस क्रिएट करूंगा, वो जितनी भी वैल्यूज हैं उन फील्ड्स के अंदर स्टोर करवाऊंगा, सेटर मेथड से या डायरेक्टली स्टोर करवाऊंगा या कंस्ट्रक्टर कॉल से स्टोर करवाऊंगा एंड देन उस ऑब्जेक्ट को रिटर्न करूंगा। तो ये चीज़ पॉसिबल है। लेकिन अगर मेरे को मल्टीपल मेथड्स के अंदर ये सारा काम करना और डिफरेंट डिफरेंट रिटर्न टाइप्स है, मतलब मल्टीपल है लेकिन हर मेथड के अंदर डिफरेंट डिफरेंट है, तो मेरे को ऐसे डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस बनानी पड़ेगी। उससे बेटर क्या है कि मैं इन चीज़ों को यूज़ कर सकता हूँ Pair का या फिर Triple का। तो इस क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.